है है हमारे देश में 33 करोड से ज्यादा छोटे किसान है जिनके जीवन का रक्ष अपना कर्म करते रहना है ये किसान आज भारी संकट के दौर से गुजर रहे हैं फिर भी एक बेहतर जिंदगी के लिए पूरी इमानदारी के साथ संघर्ष कर रहे हैं राजधानी दिल्ली जहां इन किसानों के जीवन को दिशा देने वाले जिम्मेदार लोग बैठते हैं और जहां से इनका भाग्य निर्धारित होता है ऐसा नहीं है कि इस संकट के बादल यहां नजर नहीं आ रहे दिल्ली की मलिन बस्तियों में रहने वाले 61 प्रतिशत लोग इन छोटे किसानों के परिवारों से हैं यह सोचते रहे कि ज़्यादा खाट छोड़े यह तो पैदावारी ज़्यादा होगा इन बड़े बड़े फ्लाई ओवरों और रेलवे पट्रियों के किनारे रहने वाले इन लोगों की आवाज शायद कभी सरकार तक नहीं पहुच पाएगी अब हम आजाद तोर मंडी की जुग्गी की और निकले हमेश आयद इन बड़ी बिल्डिंगों में होने वाले सेमिनार और फ्लाई ओवर के निर्मान से फुरसत नहीं मिल पाती कि हम जाकर इन किसानों का हाल जान सकें किती है मगर उसे पूरा नहीं पड़ता वाई वो चार साल में अगर हो भी गया एक साल तो क्या हुआ कुछ भी नहीं हुआ अगर हर इक चीज़ चीज़ शुदाय हमको मिलती है वहाँ पे तो आने क्या जूरत है दिल्ली कोई जूरत नहीं अगर कोई जब कोई सुधाय नहीं कोई साधन नहीं तो हमको मजगूरी फिलाल यहां आना पड़ता है जो मसीनों कंपिने आ चुकी है जैसे कि जहां 20 आदमी काम होता ता है एक मसीन काम कर दीती बीस आदमी तो बेकार है ना पर यह इस संकट की एक छहलक मात्र थी इस संकट का असली चहरा तो गावों में तो को मिला जहां हजारों किसान आत्माहत्या कर रहे हैं हमने इस संकट के कारणों की पड़ताल करने के लिए आंद्रपरदेश जाने का निरना किया हमने इस संकट का कोई ताज़ा कारण हो बलकि ये तो एक लंबी उपेक्षा का नतीज़ा था सबसे पहले हम गोट कुरू गाउं पहुंचे जहां छे साल पहले वेंकट रामडू ने बिजली का तार पकड़ कर दर्दुनाक मौत को अपने गले लगा लिया और अपने पीछे पतनी बच्चों और बुढ़ी मा को बे सहरा छोड़ गया ख़ाल प्या जाना वन्नीनू तो अट पेट वड़त पंडरा का आयना अपने लेसर अन्त बीड़ गोशारा लन्त अन्गितिया पारिति कूली बोता नानु यंद अधा कूली बचाना अपने बचली कुन्ड़ आनने कि इनलो गुर भून लेसर अन्त पड़िवार्क अभवर आप नहीं हो थानाड़, एक पादे बादे लेसानाक विया मंटे फिलों नेकुछुम। अभूलोल थाना नीन आवल नीन तेच कट्ड़ड़ानि के आएने इटलाइबे नीन आवल जे यला नीन पिलों बदिकिछकूम। प्रमिल्ला की लाचारी, परेशानियां और आसु अभी भी नहीं थमते, पर हमारे लिए शायद ये बात पुरानी हो चुकी है परेशानिया किसानों ने आत्महत्या की हैं ऐसी ही लाचारीयों से तंग आकर भासकर रिड़ी के पिता ने अपनी जान दे दी सूखे की मार जहल रहे ये किसान, सरकारी नीतियों की दोहरी मार भी जहलने को मजबूर थे इस धिते रहे इना डाल baş अρशे साथाबे इमेंOUR logarम组ज्सकरी के लुए नИ siete अच्चीड जासılar नीतियों की दोविशने किस दूऑ घ्टिक्वर अट्रिटन लुए. अब ये आत्महत्याएं रुख गई थी तिन पहले, कि अब ये आत्महत्याएं रुख गई थी, हमारे अनंतपूर पहुचने के मात्र दस दिन पहले, दर्ज और फसल की बरवादी के करण वेंकटेश लू और उसकी पत्नी दोनों ने आत्महत्या कर ली और अपने बारह साल के लड़के को अनात्थ छोड़ गए रात को छे बजे उंगलें बासा पीए एक दस निमीसे आंको मिंगे उने पैखने जातं का तो जाको निंगली ये वो दवा हुने गई बासा आस्पतर को छोड़ का आय तो इने मेरे जोरूच गए तो मैं लोकां कान रहना इने भी पिया अमर नसीव अच्छ नहीं बाई ये दुनिया में किसे यत नसीव नहीं है दो जनें को येकी दिने रखना कतो अल्लाः नहीं लाँर इन्निय लगे तो ओ आलाम मारी युमना पत्ति है चेपाँ सरे अपूल दीरत अब्रह ने ने नूगे उन्टा का अदा आंट्य पेरिशेता मिलेदू जब्पन एववरिक चेपिलिएडू सचच्विंतर अवद्धर अच्छ दे अपूलो इन्तानी स्टेप करें दो हो जो कोच्छ घ्र नार को सुच्छ ऺच्छ चाहिकर एपापचल जो कोच्छ आप लेए एवर एम सोच्छ आप पेंलाम ने हीवाएए था पिल्लीवडव हो जो एएफ जैए रेट लेएद इपड़ एपड़ रूपाल होंदी अन्नी वच्छिंत अरमा पन्नेंडिके इलज़ची नेला अन्नी वच्चिन दरवाथ सारक वंत रवाथ 34 वेर पालो फंदिन धन्युंटे अप्पोहल tutorial एग्वेर लाह एग्षि लगूट इदेरेट अप्पोहल्ट गाथ। कि वहीज को पाधिर पार पाल कोड़ कोला है अब ब्रूम्ग ओप्रूब कोड़ कोड़ परकूव थे पर कि शममसचरी पर कि शममसचर चूपः कोड़ इवड़ आईधेल उन्दे हम उन्देक आरउंद़ आईधें इवीमाटगें रेट्ट वढवन एधे उन्दे है पर कि पटीमावन के रहिते की पतीमावन कुंचुड़। पतीमावन कुंचुड़। मत्तर उछी प्रभववम है थे, पुटध अदा, पंड़। अपकोदे अब देप अदा, पंड़। मैन पुललरालो अपूद अपूदे, अजए अंदिरान पुल यह लाद। लिंगन्ना अपने भाई के जाने के गम के साथ अपना कर्ज उतारने के लिए जी जान से खेती में लगा है पर फसल आने पर क्या बाजार उसके संघर्ष का सम्मान करेगा? फिलहाल तो हमारे तंत्र को इन आत्मात्याओं के कारणों को भी जानने में कोई दिल्चस्पी नहीं है पी साइनाथ बारत के एक बहुत महतुपून पत्रकार है आंध प्रदेश में जाकर उन्होंने सर्वे किया कि आकिसान आत्मात्याओं क्यों कर रहे हैं और उनको यह जानकर आश्यर हुआ, जो पुलिस थानों में उसकी एफायाद लिखी गई है उना आत्मत्याओं की, उसमें सारे के सारे आत्मत्याओं के पीछे एक कारण दिखा गया है, इस्टमक एक. आंध्र पुलिस में 200 पिसान आत्मत्याओं करते हैं, अलग-अलग जिलों में आत्मत्याओं करते हैं, और उस सब पीट दर्थ से परिशान होकर के आत्मत्याओं करते हैं, जहर पीते हैं, और पुलिस इस केस को जिस तरह से निप्टा देती हैं, और अकबार भी उसी तरह से उसको निप्टा देते हैं और हम यह जानने की कोशिश नहीं करते कि आत्महत्याओं क्यों हो रही हैं तो यह बहुत बड़ा फेलियोर है सारे सरकारी विभाग इन आत्महत्याओं पर सामानिप्टतिकरिया दे रहे थे अब हम पेनना आहेविलम बांध की ओर जा रहे हैं जिसे बनाने में सरकार की अच्छी खासी रकम खर्च हुई पर इस बांध का सूखे की समस्या के समाधान से कोई वास्ता नहीं था पेनना अच्छी णितिमूजार皱 फू पर जे ते नि कहाची अच्छी की समस्किकरि जादित वाइब का लग डे करना वेलमammen tow बांध की अच्छी ओर रह प्ड चवाग इन वेड 안ध दिस्ट्रिक ऱ्षिख फूवचह व Βश्य्ट आसे अपत्रूश्त्य आश्ट्तिकरि म from वायकोर्स of ShreaseOham Duchamp when it started initial budget वाद İsutftig got 30 crores or so but I think we have already spent more than 150 crores and there was unfortunately even problems in construction some of the engineers argued that it is anot safe to leave water into it this is also in that politics we really don't know common people farmers do not understand these kind of इसे बांधों के निर्माड में विशेशग्यों की राय तो ली जाती है, पर उनहीं की जो उसके निर्माड में सहायक हूं. अब हम अनन्दपूर छोड़ रहे थे और हमारा अगला पड़ाव महभूब नगर के गाउं थे. हम सूखे से प्रभावित एक और गाउं रंगापूर पहुँचे, यहां के एक किसान नर्शिम्मा रेड़ी ने कर्ज लेकर एक के बाद एक चौदा बोर्वेल लगवाई, पर इन में से किसी में पानी नहीं आया, कर्ज और सूखे से हताश होकर नर्शिम्मा रेड़ी ने की कोई पुरुष ना होने के कारण घर की महिला सदस्य कैमरे के सामने नहीं आई, हां उन्होंने हमारे लिए कोल्ड रिंग जरूर मंगवाई, एक नयतिक प्रश्ण हम सब के दिमाग में था, कि सूखा ग्रस्त गाउं में हम अभी तक पानी तो नहीं ला सके, फिर कोल्ड रि अपना ही चीनी, अपना ही महनत, अपना ही फैक्ट्री, अपना ही जमीन, उसके अंदर तोड़ा कोक दालब कोका कोला बनाओ, आपका गन्नाय का रस कतम, चरकुरसम, आपका नीम्बू का पानी कतम, आपका चास चल्ला कतम, आपका कोकोनेट वाटर कतम, इस इस दिप्राब अब हम गंगापुर गाउं में हैं जहां तीन महीनी पहले 36 वर्षिय बतुल्ला अंजय नालू ने फसल की बरबादी और कर्ज के तले दब कर अपनी जान दे दी खाने के बिना इंदो बच्चों और खुद को चंद कला कब तक जिन्दा रख पाएगी ये बताना मुश्किल है इसी भयावे इस्थती के कारण यहां से छोटे किसान और कृशक मजदूर बड़ी संख्या में पलायन कर रहे हैं जिले के दलित किसान तो और भी बुरी तरह बैंक का तिरसकार सहने को मजबूर हैं और बैंक उनकी पहुच से बाहर हैं इपड़वरक्व दाधपई समच्रन लो रुण्डवंद लो मंधि मंदेर रहत लो रहत लू आत्मात्यल यसकुननार। अब हम कावेरम पहुचे। वहां किसान और आत्मात्या का एक और करीबी और भायानक रिष्टा देखने को मिला। गाउं के लोगों ने इस डाल को मनहूस बताकर काट दिया। जिससे लटक के चिकरू अंजयनायलू ने अपने गले में फासी लगाई थी। चयो को ताडव फेटे कोनि इव यटला अब दाय्द्दुनू थाडव फेटे कोनि प्यटव कोनि झालाम हम् हमूसा कालमायन दांका सूशी लेकन्नाँ इन रोते बिलगते किसान परिवारों से क्या हमारा कोई सरोकार नहीं? यहां से हम गुंटूर के लिए निकल पड़े। पर एक चीज हम समझ नहीं पा रहे थे कि इस जिले में अब तक 90 किसानों की आत्महत्याओं का पोस्ट मार्टम कराया जा चुका था। फिर भी अब तक स्थानिय मीडिया ने इन आत्महत्याओं को खबरों की तरह ही लिया। चाहिए है कि वो कंभी रूप से कृसी संकट की और इसारा कर रही थी। जिस तरह के मिडल क्लास को वो सर्व करना चाहते हैं वो मिडल क्लास को अब मानते हैं कि उसको दुख की निराशा की खबरें न दी जाए। उसके लिए हमेशा ऐसा दिखाओ जैसे पूरी दुनिया पूरी दुनिया में कोई भी डिक्कत नहीं रह गई कोई समस्या नहीं रहे गई सक तरफ अच्छा चल रहा है कि मोटापा कम कैसे करें हमारे देश के किसान आत्मात्या कर रहे थे उस पर कोई भी कवर स्टोरी किसी अगबार ने पत्रिकारने करने की जरूरत नहीं संझी हम में हमारी देश की उत्पादन का 0.1% प्रतिशत भी नहीं है इतना सारा मीडिया टेंशन है और यह जो हमारी देश की उत्पादन की एक चौथी भाग है हमारे देश की आबादी की 65% लोग डिपेंडेंट है उसी पर उस पर इतना बड़ा क्राइस चल रहा है कोई देखने क्या हमारे राश्ट्रिय मीडिया का देश के किसानों और क्रशी से कोई सरोकार नहीं? मीडिया के हाथों में अगर आप यह देखें तो मीडिया का एजेंडा बाजार करता है और मीडिया क्या आज चाहिए करने में ना सिर्फ बाजार अकहेला उसका दिम्हेदार बलकि परेंटल पार्टी्ज हैं जो लोग बहुत हाइप और बहुत हैं वह बहुंते अ पर इन दोनों में किसान कहीं माइने नहीं रखता है, ना तो किसान बाजार का इस्सा है और नहीं वो पॉलेटकल पार्टीज के जंडे में है। सबसे आगे, सबसे पहले, सबसे तेज, जो मीडिया ये बात कहता है, वो मीडिया उस किसान का दर्द नहीं समझ बाता है, कि वो पिछले छे महिने से कर्जे में डूबे-डूबे कैसे आधमत्या तक पहुँच गया है। का एक कारण पानी के लिए होने वाली राजनीती भी है। उन्होंने आगे कहा, पहले ही फंड खत्म हो गए। नहरों के लिए सरकार से दूसरी बार फंड सेंक्शन हुआ। दो साल से यहां से हैदराबाद शहर के लिए पीने के पानी की सपलाई हो रही है। पर तीन साल से इसकी नहरों में पानी नहीं छोड़ा गया। कारण, करनाटक के अलमाटी बांध से पानी नागारजुन सागर के लिए न छोड़ा जाना। इन दनों करनाटक और आंध प्रदेश में बारिश हो रही है। लोगों का मानना है कि अलमाटी बांध में खत्रे के निशान से उपर पानी आने पर नागारजुन सागर के लिए छोड़ दिया जाएगा। फिलहाल बांध के आसपास के किसान अपनी सूखी फसलें जला रहे हैं। अब हम राम रिड़ी पालम गाउं जा रहे हैं जहां वेंकटेश्वर रिड़ी ने तीन साल से नहर में पानी ना आने और फसल की बरबादी से हार कर आत्महत्या कर ली। ये वेंकटेश्वर रिड़ी की 15 वर्षे बेटी है जिसकी शादी के बाद उनके कर्ज का बोज और बढ़ गया था। इन्होंने बताया कि इनके पिता ने कहां और कैसे फांसी लगाई। अब हम रमेश से मिलने जा रहे हैं। रमेश अपने पिता के आत्महत्या के बाद गहरे सद्वे में है और अपनी पढ़ाई पर होने वाले सालाना 5000 रुपे खर्च को ही अपने पिता की आत्महत्या का कारण मानता है। किसानों की आर्थिक इस्थती और देश की आर्थिक सनरचना पर लोगों की आमराय यह है। ओ़ फिन अब्सक्राओर मेरा प्रछों की आर्वाच भीभ D वाले के पनला के साइंजे रंगाने, रुणाले हुगाने, यह एंग लिए. जो एलेक्शन में हैं छोरे लोग, एम्पी से में छोर लोग, जिन जब तक ये पार्लमेंट और असम्मली में भाइटके अपनी कानून बनाते हैं, अजिए लोग, जिन मजदूर गरीबों का पिजन्टरी का ओट तक लेते हैं, और उनको ओट लूटते हैं, उनकी जिंदगी लूटते हैं, नान इशू कि शू कराने का एक, अरे भाबरी रह तो क्या होता है, राम रह तो क्या होता है, दुन्या को क्या जा रहारा, दोनों भी रंदों, उसके अंदर, नान इशू मेकिंग अन इशू, लगले इतना लेशी गड़ा, रही तो लेशाला में नास्टपाता नार, प्रभुतों अने पटीज कुन्टे हैं, रही तो के पबलों इसकाना, वारनों वाकटे हैं, सरेन पत्तिवादे हैं, रमेश अपनी मा के साथ आगे की कठनाईयों का सामना कैसे करेगा, ये तो पता नहीं, पर किसानों के अनाज को कब बाजार में ले जाना है, ये कुछ लोग अच्छी तरह जानते हैं, ये आत्महत्याएं इतनी आम हो गई हैं, कि इस्थानिय लोग कलाकार अपने गीतों से किसानों को सांत्वना दे रहे हैं, मोटगोट्टि राजनाल, पंटदेसि रासुल्ले पोसिनाल, मनकाला माच्च वरकु मंच्चि निल्ल सुक्क लेदु, ओ, रैतन्न, नंगि तोटि गूशोकु, आरैतन्न, बादपड़कु, बयपड़कु, रैतन्न, बादपड़कु, बयपड़कु, रैतुल संक्षेमु, कै कोत्त पदकालो, के इंद रास्त प्रभूत्वाल, रैतन्न, नंगि तोटि गूशोकु, आरैतन्न, बादपड़कु, बयपड़कु, गिट्टु बादु धरलो लेक, नस्टपईन रैतुलन्त, गिट्टु बादु धरलो लेक, नस्टपईन रैतुलन्त, प्रभूत्वानि, प्रभूत्वानि, प्रभूत्वानि कीदेलिया, चेप्प रैतुलन्त, पर अभी भी ये किसान अपने जीवन की लौ अपने ही हाथों बुझाते जा रहे हैं। हम वारंगल की ओर निकले और अगली सुबह बर्दन पेट पहुँचे। यहां कंजरला नरसिया ने जमीन लीज पर लेने और बोर्वेल लगाने के लिए दो बार करज लिया पर पानी और फसल दोनों उसकी किसमत में नहीं थे। और एक दिन साहुकारों के दबाव और अपनी लाचारी के बीच खुटकर उन्होंने आत्महत्या कर ली। पानी नाने की बात के वल फूला के पिता के साथ नहीं थी। रवज।र्वेल नथी पूला के लाचारी की लिए नहीं के लिए प्लत कि गुट्ड़ स्काजिए ए में सब का लिए उसकाट्थ तो झालों से ऑन्हों थे गुट्ड़ और उथी। मैं वड़ा की लिए लिए प्पोवाँ पूला इने लिए रवेल। दयाकर की तरह ऐसे सूखा ग्रस्त इलाकों में कई किसानों की बच्चों की जिंदगी खरीदी जा चुकी है आगे स्थती इससे भी बदतर थी अब हम जफर गाउं जा रहे थे जहां आठ वर्ष की मोनिका अपने पिता की आत्महत्या के बाद घर के खर्च के लिए मजदूरी पर जाने को विवश्ट थी भाई और मा के साथ मोनिका के मजदूरी करने से घर का खर्च तो जैसे तैसे चलेगा पर कर्ज कैसे उत्रेगा अब हम कोट्टा पेट गाउं की ओर निकले गाउं पहुचकर हमने वहां के सरपंच आनंदम से मिलने की व्यवस्था की कैमरे से अंजान सरपंच ने हमसे खुल कर बात की आगे आनंदम ने हमें बताया कि वह इन पैसे की व्यवस्था कैसे करता है हम तो चार अजार में बजेगा एक गवजार अच्छ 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 अनंदम के गाउं में 2001 से अब तक 20 लोगों ने आत्म हत्या की जिनमें 15 का अब तक पोस्ट माठम भी नहीं कराया जा सका पंडबान पेरी एननालूना इबद की इन्ते गेरच्कोनी इंतने ताई इनने सच पेंड़ गोष्ट माटन मुदा को पादियन वंदलान रुन वेल आनका अलन्ट येवर सायंजेले में गोड़े पोले पादियन वेल आनका अलन्ट येवर सायंजेले में गोड़ गोड़े पोले इन्तु नियु आइदुरों पिल्ला अमा बापको अथलों इतलों मा बाप कष्ट बाड़ी मंधिदेगर बागी इले चिपेंड़ जिये शे नागो माल अपड़े नापको में चल्पवाद अबन शेले मा ओ केड़ए न काले कुंट्टे अँ नाओ पिल्ये शेलों अंतर में बाप आप साचिव हमा तमुल सीनापिल्ल अपिल्लों मा का नशीननल उलिल्लों इतनी जरजर आर्थिक हालत हाल में नहीं बनी, आखिर वो कौन से कारण थे जिन से इन किसानों की आर्थिक हालत बद से बदतर होती गई? किसानों का थोड़ा बहुत प्रोटेक्शन दिया जाता था, इसका भी असर कम हो गया क्योंकि हमने फूड को कहा देर से जाओ, कम खरीदो। किसानों की जो इन्पूट प्राइसेज हैं वो बढ़ते गए, बढ़ते गए, उधर उत्पादन का दाम बढ़ानी, क्योंकि वो विश्व बाजार के उपर था, 1996 से कम होता गया। इस्तुती इससे भी ज्यादा शर्मनाक है, इस आर्थिक संकट के चलते कई गाउं की महिलाएं गंदे बाजारों तक जाने को मजबूर हैं। हम ऐसे ही एक गाउं गए, जहां तकरीबन एक दरजन शादी शुदा महिलाएं, विश्य वृत्ती के जरीए अपने घर और बच्चों को जिला रही हैं। कहले नहीं जाता रही हैं। हम घर देमार कई गाउं झाउं को जाता हैं। पर्च्चती के पर्चित वाला, नेनु शेक्स्वार करता हैं। अधि नाक इस्टा वो पढ़तालेन। इसी महिलाएं शेहर जाकर अपने आर्थिक पोषण के लिए बाजारू होने को विवश हैं पर किसानों की इस जरजर आर्थिक हालत के बावजूद बाजार में मंदी नहीं आई है वो तो इन किसानों से भी अपने तरीके से फायदा वसूल रहा है अब हम ऐसे गाउं की ओर जा रहे हैं जहां 32 वर्षिय जुझारू किसान अचुला तिरुपती ने हमारे जाने के मात्र 16 दिन पहले आत्महत्या कर ली अचुला ने अपनी कपास की फसलों के बर्बाद होने पर बीटी कॉटन और नकली कीट नाशकों के खलाफ आवाज उठाई थी जब तक उसकी बात सरकार तक पहुँचती तब तक कपास की तीसरी फसल भी बर्बाद हो चुकी थी और इस तरह फसल बर्बाद हो जाने पर हार कर उसने अपनी जिन्दगी खत्म कर ली इन पड़ पड़ा अरेट पड़ा अरेट में पड़ा नहार का छचेए अशला एट्ताले नहां फिची आड़ दूची आर्क लेदुजी अर्को अाकिक इतला बूरान थां लेगपाला वाला अजिज्यारको कर देलैट इनुन नं नंग्ण करुको इतले चेसले अग्तान, नहीं, एजodको येदु कटको अचेल पोड़ेजु उन्द मफिणा जाए, जा जलुक, अचानुु नहीं, शर्व रोकम कुझा नहीं। लेखो आटको मा देशको निए अटोल खुरगाय लेशको निए बोन्या पईनलू में बचार के खोट कंडी लेद विल्ए उन्टूर पालियो तला कि बचार के मा दच्छें लुग अटा इगाटे देशके पईनलू में अजी थागिन्दी, में तूडले, आजी नोवक्रान। येंटी दो मेरा डबब येदु वानी जेवलले लेदु इज वाड़ा इते सच्च भई उन्डु अक्काड़ा इज में जोवग वार के आको तकानले तान। ऐसे कई किसान परिवार इन बड़ी कमपनियों के खराब और प्रतिकूल बीजों और कीट नाशकों से तबाह हो रहे हैं। कि बीटी कॉटन का अभी तक जो असर पड़ा है वो जाधातर किसानों के हितों के खिलाफ गया है। मॉंसांटो की जो कपास की वराइंटीज हैं बीटी कपास की उनसे काफी दूर्गत हुई है किसानों की आखिर क्या कारण था कि लगातार इन कंपनियों के बीजों और कीट नाशकों के खराब प्रदर्शन के बावजूद किसान इनके चंगुल से नहीं निकल पा रहे थे। क्या हुआ है कि मल्टिनेशनल कंपनीज का विशेशकर आडवर्टाइजिंग पावर जो है इतना बड़ा है कि वो टीवी पे कर सकते हैं वो पोस्टर लगा सकते हैं सब जगा और इन्पुट डीलर्स को खरीच सकते हैं उधर से आपकी सरकारी जो एक्स्टेंशन सर्वेसे हो गए हैं वो तो बिल्कुल बंद हो गए सरकारी बताने वाला कोई है नहीं असली चीज क्या है इन्पुट डीलर आपको समझाएगा कि आप वीटी कॉटन वाला लेलो मगर उसने साथ साथ ही पेस्टिसाइड ही लगाओ मल्टिनेशनल्स ने भी ये फैदा उठाया है डी किसान सुखे और अपनी आर्थिक लाचारी से लड़ने के लिए अकेले छोड़ दिये गए हैं जिन्दगी के हाशिये पर खड़े इन किसानों को अभी ऐसी योजनाओं का भी सामना करना है जिनसे इनकी हालत और निराशा जनक हो सकती है इन योजनाओं में किसानों का फायदा और नुकसान साफ साफ दिखाई दे रहा है ऐसे बहुत से किसानों को उनके हाल पर छोड़कर अब हम वारंगल छोड़ रहे हैं और बढ़ रहे हैं हैं हैदराबाद की ओर इन किसानों के भविष्य का सूरज फिलहाल डूबता नजर है कि अकेले आंधर प्रदेश में कितने किसानों ने अपने ही हाथों अपना जीवन खत्म कर लिया जब हम हैदराबाद की आधी दूरी पर थे तो हमें खबर मिली की महराश्ट्र के विदर्ब ख्षित्र में आज फिर दो किसानों ने आत्म हत्या कर ली अभी पूरा देश में जो समस्या चल रही है वो तो कुछ-कुछ राजियों में बहुत ज्यादा आंधरा में तो सबको मालूम ही है मगर करनाटक, महराश्ट्र, महराश्ट्र में विदर्ब विशेशकर मगर पूरा राजय में ही आप कह सकते हैं मध्य प्रदेश में हो रहा है शुरू हो गया राजस्थान में काफी दिन से है गुजरात में शुरू हो गया है यूपी के कुछ-कुछ इलाकों में सुनाई दे रहा है हमारे देश का तंत्र माने या ना माने पर इस भायावह कृषी संकट के चलते देश के कई हिस्सों में हजारों किसान आत्म हत्याइ कर रहे हैं सरकार माने या ना माने, सुईसाइड बन गए हैं, हंगर डिट शुरू हो गए हैं, मैस माइग्रेशन शुरू हो गया है, बहुत ही ज्यादा एग्रेरियन डिस्ट्रेस की सारे चिन्ह आ गए है। अब हम हैदराबाद शहर से कुछ ही दूरी पर हैं। यहां आकर हमें एहसास हुआ कि देश में विकास प्रक्रिया हर जगा ठप नहीं पड़ी। यहां विकास के कुछ ऐसे नमूने भी मिले, जो किसानों के संकट की खिल्ली उड़ा रहे थे। जैसे स्नो वर्ल्ड। जो भी हो, हैदराबाद के हर चौराहे पर नई तेलुगू फिल्म, अपरीचितु का ये गाना हमने इतनी बार सुना कि याद हो गया। पूरा हैदराबाद इस गाने पर जूम रहा था। यहां आकर देश के नीती निर्धारकों की मंशा साफ नजर आ रही थी। रूलिंग क्लास की एक जो ग्रूप है जो पहले कह रहे थे इंडिया शाइनिंग। अब आप देख लीजे जो नया इकनामिक सर्वे निकला उसमें तो वही इंडिया शाइनिंग की बात ही चल रही थी। मतलब की जो रूलिंग क्लास है उन्होंने कुछ बदलाने। है अभी तक उन्होंने समझानी। हाई-टेक सरकारों का अपनी किसान जनता से समबात करने का तरीका भी हाई-टेक है। आप यह सोचिए कि इस देश में जो किसान 75% हैं जो गावों में रहते हैं उनसे इस सी डेक्ट पे विचार मांगे गए हैं कितने किसान हैं जो वेबसाइट एक्सेस करते हों, कितने किसान हैं जो अपनी बात कह पाएंगे। यह दुखद है कि इस देश के किश्वी मंतराले में बैठे हुए लोग अभी में नहीं समझ पा रहे हैं कि इस देश के किसानों से आप कैसे राय मांगे। क्या हम अपने देश के साथ वाकए विकास की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। इस देश की प्रगति इस देश का विकास संबव नहीं है। इन सब के बीच जब गद्दर ने अपने अंदाज में हमसे प्रश्न किया तो हमें उन परिवारों का खयाल हो आया जहां हम गए थे पिर भी सर्यों से भूखा क्यों है अरे दुनिया को पेट को रोटी देने वाल गाने दाने को तरस्ता क्यों है यह प्रश्न पूरे देश के सामने है क्या इन किसान परिवारों के आशूँ और इनके दर्द से हमारा कोई वास्ता नहीं क्या सरकार वाकई नहीं जानती कि इन किसानों की आत्महत्याय रोकने के लिए उसे क्या कदम उठाने है सर्थक कदम तो हम लोग जानते ही है कि क्या उठने चाहिए बजरासा इस चीज को इस्तवाल करके अगर आप एक नीती बनाते हैं देश के स्तर पे खेती की तो मेरे ख्याल से ये कोई बहुत कठिन काम नहीं है बशर्ते आपकी नियत साफ हो आपकी नियत साफ होनी पड़ेगी पानी को लेके आपकी नियत साफ होनी पड़ेगी बाजार को लेके आखिर क्या वज़े है कि सिर्फ आप पंजाब हर्याना से गहों खरीबते हैं आखिर क्या वाज़े है कि कोदों और मडवा और इस प्रकार की पुराने हमारे अनाज थे, जिसपे के हमारे ग्रामेन समुदा निरभर थे, वो आपने क्यों छोड़ दिया बिलकुल, पानी कोका कोला की फैक्टरी को क्यों जाता है, खेटी को क्यों नहिं जाता है इस्थिती बिल्कुल साफ है, सरकार के एजंडे में कृशी और किसान प्रात्मिक्ता नहीं रखते सरकार को एक बात अच्छी तरह समझ लेनी चाहिए कि किसानों की अंदेखी करके वो विकास के नाम पर एक खोकला धाचा भर ही बना पाएगी गर सरकार इस तथ्य को समझने में देर करती है तो पूरा देश संकट के साय में होगा मढबाण वार M.N.д estásपा ड्यूर भूरान्ग छोषदीट कर्या होजिति, ज्युथर टेश साय मतरमिक्षाइके नहीं वे दिल्य। आधिवस्ता बातल την व्यूतक व्य॥र्य कर्वादिष, यह ल IRS रुट तरूरिशधत उबस्तिछों पलूरेशिह And very soon, Madhya Pradesh farmers are also going to be committing, I mean, they're going to be driven to commit suicides in large numbers. Social revolution हो जाएगी और गलती हमारी होगी का हमने कुछ किया नहीं इसके पीछे. Well, what I want to warn is that people are going to rebel. फिल हाल देश के छोटे किसानों और इनके बच्चों का भविश्य इस संकट की अंधेरी रात में गुम होता जा रहा है. और हम सब सिर्फ सरकार को दोशी ठहरा कर अपनी जिम्मेदारी से मूँ नहीं मोड सकते. सरकारें हम बनाते हैं, हम माने या ना माने हम सब उसी तंतर का हिस्सा हैं जिसमें आज इन किसानों का जीना दूभर हो गया है. वक्त की दरकार है कि हम सब मिलकर भारत की रिड कहे जाने वाले इन छोटे किसानों का इस संकट की घड़ी में साथ दें. वन्दे मातरम घाने से नहीं आता रोटी, वन्दे मातरम की इंप्लिमेंट करना इस देश के अंदर. हमें देश के जिम्मेदार लोगों को उनकी खतरनाक नीन से जगाना होगा. जागोरे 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 जाग उरेड़, डागो